हाँ जी, गुड मॉर्निंग। तो एक इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो में क्या है तो एक बार सुन लेना, सुन लेना मेरी सारी बात। आ, एक RTP आया, हालांकि मैं वो RTP के क्वेश्चन करवा चुका हूँ, पर अभी इम्पोर्टेंट है तो इस वजह से हमको बात करनी है। एक RTP है, एक एमटीपी सीरीज़ वन है और एक, एक एमटीपी सीरीज़ टू है। अभी इस वीडियो में मैं ये डिस्कशन करने वाला हूँ कि कौन कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो हमारी बुक में नहीं, हमने पहले कभी किया नहीं। हाँ, उस टाइप के किया है पर वैसे क्वेश्चन कभी नहीं किया, नए क्वेश्चन। अगर कौन कौन से क्वेश्चन में फोकस करना है, अभी मैं सब कुछ समझाऊंगा नहीं कि भैया ऐसे करना, इस क्वेश्चन को ऐसे करना, नहीं। वो इस वीडियो में सिर्फ ये बताने वाला हूँ कि कौन कौन सा नया है, आपने नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार ध्यान दे देना। और क्या क्या कवर करने वाला हूँ RTP MTP नवंबर 2024 के लिए, ठीक है, वन बाई वन। और फिर इसके बाद अगला वीडियो रहेगा जिसमें RTP में नए क्वेश्चन का मैं डिस्कशन करूंगा। फिर और एक वीडियो आएगा जिसपे एम दस दस मिनट के हो गए भाई, फिर एमटीपी में जो भी नए क्वेश्चन आए उसका डिस्कशन हो जाएगा। और फिर MTP II में नहीं, मतलब इसके बाद तीन वीडियो और आएंगे, बैक टू बैक आएंगे, ठीक है, ओके, हर एक एक घंटे के अंतराल। तो अब बात करते ये हमारा RTP दिख ही रहा होगा आपको, मैं इधर हो जाऊं क्या, तो ये एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट RTP में एज सच कुछ नया नहीं RTP में, बट एक क्वेश्चन ऐसा है जो आपको धोखा दे सकता है और एक क्वेश्चन है एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू। सर शुरू से आखिरी तक बात करें, क्या क्या करना है क्या नहीं करना ये बता दो। हमारा दिल करेगा तो आपका वीडियो देखेंगे, दिल करेगा तो नहीं देखेंगे, बिल्कुल सही। अगर खुद से कर सकते हो तो ठीक है। हालांकि RTP के वीडियो मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ, RTP के क्वेश्चन में करवा चुका हूँ, पर फिर भी एक बार बता दूं। तो भाई साहब भाई साहब भाई साहब ये वाला क्वेश्चन हमारा ऑलरेडी बुक में है या आपके स्टडी मैट में होगा। इस पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आया है तो आराम से बन जाएगा, इसको आप छोड़ सकते हो, स्किप कर सकते हो, नहीं भी करेगा करोगे तो चलेगा। लेकिन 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 ये वाला पॉइंट नंबर फाइव जो है कैपिटल मार्केट लाइन थियोरी पर क्वेश्चन, इस मैटर पे मैं डिस्कशन करूंगा जब RTP के दो क्वेश्चन का डिस्कशन। अभी से बता रहा हूं, ये वाला पॉइंट है जिसमें आप फंस सकते हो, इसके अलावा कहीं। Question number two as such simple question है और ये क्वेश्चन हमारे मॉड्यूल का ही है, हमारे मतलब कहीं से भी क्लास ले रखा, तो आपने ये क्वेश्चन किया होगा, इसको वापस देखने की जरूरत।
क्वेश्चन नंबर थ्री भाई साहब आपको देखना पड़ेगा, क्वेश्चन नंबर थ्री आपको देखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री एक धोखे वाला क्वेश्चन आ, गलती हो सकती है, गलती ये, हालांकि इस मैटर पे मैंने आपके साथ बात भी किया था और कर चुका हूं मैं, अगर मेरा वीडियो देखोगे तो इस मैटर पे मैं बात कर चुका हूं, पर फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर, इस क्वेश्चन में आपसे गलती हो सकती क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन है हमारे बुक में और आईसीएआई के मॉड्यूल में भी क्वेश्चन है। लेकिन भाई सर यहाँ देखो, यहाँ फाइनल पोजीशन दे रखा, आप पे ऑफ निकाल कर आ जाओगे। ये बात मुझे आपके साथ करनी है, ये बात मैं आपको करूंगा वीडियो में। ये वाला क्वेश्चन प्लीज एक बार देख लेना, हाथ जोड़ के विनती, क्योंकि इसका आंसर जो आप सोच रहे हो net pay off, net pay off नहीं आएगा, कुछ और ही आएगा। ठीक है सर, आगे बढ़े। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर में कुछ ऐसा है नहीं है, पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग का क्वेश्चन है, कर चुके। क्वेश्चन नंबर फाइव ईवा का क्वेश्चन है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी फॉरेक्स के क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है, ऑलरेडी है। सेवन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑलरेडी है। क्वेश्चन नंबर एट कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन है, आराम से बन जाएगा और ऑलरेडी है। क्वेश्चन नंबर नाइन भी माइबोर वाला क्वेश्चन है, ये भी बनेगा। क्वेश्चन नंबर टेन में भी मैं रेपो रेपो रीपर्चेस ऑप्शन की बात कर रहा था। क्वेश्चन नंबर इलेवन शॉर्ट सेलिंग पे था ऑलरेडी, कोई इसको छूना भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी नहीं भी छूओगे तो चलेगा। Question number thirteen international financial management का क्वेश्चन है, ये आपको देखना पड़ेगा। क्यों देखना पड़ेगा उसकी वजह मैं आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि इसमें आपसे सर एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू मांगा है, एक नई चीज। हालांकि एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू मैं ऑलरेडी आपको करवाया हूँ, कॉन्सेप्ट समझाया हूँ, और कैपिटल बजटिंग में भी मैं एक एपीवी का क्वेश्चन लिया था, यहाँ भी एपीवी का क्वेश्चन डाल दिया है, तो ये आपको देखना पड़ेगा। खुद से देख सकते तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो एक घंटे में मेरा एक वीडियो आएगा, उसमें देख लेना। ठीक है जी। और इसके अलावा थियोरी है तो थियोरी तो आप देख लो। तो मुद्दे की बात यही रही कि RTP में हमें ऐसा अगर टाइम नहीं है पूरा RTP मत देखो, क्योंकि ऑलरेडी आपकी बुक में क्वेश्चन है। बस मैंने जो बताया, एक एपी वाला क्वेश्चन है ये देखना पड़ेगा, एक डेरिवेटिव वाला क्वेश्चन है वो देखना पड़ेगा, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एक कैपिटल मार्केट लाइन पे पूछा है वो देखना। ठीक है, अब चले हम एमटीपी सीरीज वन में क्या देखना क्या नहीं देखना बात कर ले क्या। यस, चलो जी, अब बात करें हम एमटीपी। एमटीपी बात किसकी करेंगे, सीरीज वन जो सितंबर में आया था। सर सितंबर को तो बहुत समय हो गया भाई, अब लास्ट टाइम तो देखते हुए चले कम से कम। हालांकि कुछ ऐसा नहीं है जिसमें मेरी ज़रूरत पड़नी चाहिए, पर फिर भी बात तो समझ ले।
अब इसमें बात है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किसका है सर? ये है रीपर्चेस ऑप्शन का क्वेश्चन है, रेपो। तो वैसे तो ये बन जाना चाहिए बिल्कुल, और सर इसका एमसीक्यूज नहीं भी करे तो चलेगा, पर बट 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 ये क्वेश्चन है, पर प्लीज देख लेना। अगर मैं बोल रहा हूँ देख लेना मतलब देख लेना। सर आप दिखाओगे ना मतलब इसका वीडियो लाने वाला है। अग मैंने कहा ना एक दो घंटे के अंदर अंदर सारे वीडियो आएंगे। एमटीपी सीरीज वन पे मैं करवाऊंगा, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा शॉर्टकट से कैसे काम, क्योंकि एमसीक्यूज है तो यार शॉर्टकट तो होना चाहिए ना हमारे पास, वो काम कर। तो ये वाला केस सिनेरियो एमसीक्यूज आपको देखना है, अगर खुद से देख सकते हो ना तो वीडियो का वेट कीजिए, अभी आ जाए। दूसरा ये वाला सर, ये वाला भी हमको देखना है कि ये भी आपको देखना है। हालांकि ये म्यूचुअल फंड का सिंपल सा क्वेश्चन है, बट फिर भी आपको देखना चाहिए शॉर्टकट से कैसे निकाला जा सकता है वो चीज़, क्योंकि एक्सपेंसेस रेशियो के विषय में पूछा हो सकता है आपसे पूछ ले, ठीक है। शार्प रेशियो ट्रेनर रेशियो हालांकि बन जाएगा, पर फिर भी देखने में कोई बुराई नहीं। दोनों क्वेश्चन आपको केस सिनेरियो वाले देखने पड़ेंगे मल्टीपल चॉइस। अब आगे चल रहे हैं तो सर ये केस सिनेरियो थ्री ये भी देख लेना, ये भी देख लेना। मतलब सर आप तीनों जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ रहा है तीनों केस स्टडी आप देखने के लिए बोल रहे हैं, हाँ जी हाँ इंपॉर्टेंट है, देखना है आप अगर देख सकते हो, नहीं तो वीडियो का वेट कीजिए। आगे चले, आगे एमटीपी में ये वाला क्वेश्चन वार का क्वेश्चन है, क्या इसको देखने की जरूरत है? नहीं, ये तो ऑलरेडी हमारा कवर्ड है, कहीं ना कहीं किसी ने सबने कवर किया हो। सर ये वाला क्वेश्चन जिसमें ये डिविडेंड का नॉर्मल क्वेश्चन है, नहीं भी करोगे तो चलेगा। सर ये जो फॉरेक्स का क्वेश्चन है, फॉरेक्स का क्वेश्चन में इस पॉइंट में फंस सकते हो, तो इस पॉइंट पे मैं डिस्कशन, बाकी नॉर्मल क्वेश्चन है, बुक से क्वेश्चन उठाया है, क्वेश्चन नंबर टू है, छोड़ सकते। बस ये वाला इंटरनल ऑडिट स्पेकुलेटिव नेचर है कि नहीं है ये बताना है, हालांकि पढ़ोगे तो हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक बार करके जाने के लिए। सर क्यों? हालांकि ये बुक का ही क्वेश्चन है, फिर भी मैं यहाँ करवाऊंगा, यहाँ करवाऊंगा। ये वाला क्वेश्चन आपको करना चाहिए, रियल ऑप्शन का क्वेश्चन, और रियल ऑप्शन का क्वेश्चन डाला तो जरूर है इंस्टीट्यूट ने, लेकिन अभी तक पूछा नहीं है, तो पूछने के चांसेस ज्यादा। प्लीज हाथ जोड़ के विनती है, रियल ऑप्शन करके जाना। एक मेरा पंद्रह मिनट का वीडियो जिसमें रियल ऑप्शन के तीनों क्वेश्चन करवा दिया हूँ, अगर उतना टाइम नहीं है तो एटलीस्ट वो वीडियो देखकर चले जाओ। सर डिस्क्रिप्शन में डाल दोगे कि डिस्क्रिप्शन वीडियो का लिंक। ये वाला क्वेश्चन करना है सर। इसके बाद ये वाला क्वेश्चन जो है ये एपीटी का नॉर्मल क्वेश्चन है, बुक से किया है तो फिर करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ये वाला क्वेश्चन आपको करना चाहिए, हालांकि बिजनेस वैल्यूएशन का क्वेश्चन है और कुछ स्पेशल नहीं है, पर एक दो क्वेश्चन को मिलकर एक गियरिंग ऑफ बीटा भी इसमें डाल दिया और F C F F approach से क्वेश्चन भी सॉल्व करवाया है। दोनों चीजें एक साथ है तो आपको करना चाहिए। It means ये क्वेश्चन भी मैं करवाऊंगा।
थोड़े स्पीड से करेंगे। उसके बाद ये फॉरेक्स का नॉर्मल क्वेश्चन है, नहीं भी देखोगे तो चलेगा। ये हमारा कन्वर्टिबल बॉन्ड्स का नॉर्मल क्वेश्चन है, ये हमारा बैंक वाला मर्जर का क्वेश्चन है, हो जाएगा। उसके बाद ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, मैं आपको, पर ये बुक का क्वेश्चन है तो कोई दिक्कत की बात नहीं आपसे। और ईवा का क्वेश्चन तो पता नहीं, तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको एक दो क्वेश्चन कहा वो करवाऊंगा और आपको एमसीक्यूज दोनों करवाऊंगा, दोनों के तीनों केस स्टडी, ठीक है जी। अब चले एमटीपी सीरीज टू में। सर मतलब अगर हम खुद से करना चाहें तो खुद से भी कर सकते हैं, एक रियल ऑप्शन वाला क्वेश्चन करोगे इसमें, ठीक है, एक रियल ऑप्शन वाला क्वेश्चन कर लेना। और इसके अलावा क्या बोला, इसके अलावा और तो कुछ है नहीं, बस रियल ऑप्शन वाला क्वेश्चन है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देख लेना, और ये गियरिंग ऑफ बीटा वाला क्वेश्चन। चले एमटीपी सीरीज टू पर, चलो जी बात करते हैं एमटीपी सीरीज टू जो कि अक्टूबर में आया था, फर्स्ट अक्टूबर को। भाई साहब ये अच्छा बेहतरीन, इसको तो पक्का पक्का इसका वीडियो मेरा जरूर देखना, उसकी वजह मैं आपको एक तो उन्होंने एक सीडीएस का क्वेश्चन पूछ लिया था, केस सिनेरियो वन। सीडीएस का कुछ नया क्वेश्चन था कि कुछ नया क्वेश्चन नहीं था। और ये अगर आपको लग रहा है कि ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है तो बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है। जिन्होंने सीडीएस वाला थ्योरी पढ़ा है कहाँ मिलेगा आपको, डेरिवेटिव में, और मैंने डाल भी रखा है वीडियो, सीरियसली बोल रहा हूं, अगर आपने सीडीएस का थियोरी पढ़ रखा है तो हो ही नहीं सकता कि ये थियोरी क्वेश्चन है, ये थियोरी क्वेश्चन डाल के रखा क्यों बनेगा, चुटकियों में बनेगा। लेकिन सीडीएस क्या होता है ये आपको पता रहना चाहिए यार, डिफॉल्ट हो तो क्या होता है, कैश सेटलमेंट होता है या फिर डिफरेंस, ये सब अच्छे से समझा रखा हूं, आप जाओ देखो और उसके बाद नहीं बनेगा तो मुझे बोलना। और सर ये थियोरी अभी का कि पिछले साल का थ्योरी डाल के रखा है अभी, तो हंड्रेड परसेंट आपसे बनना ही बनना है, कुछ नया क्वेश्चन नहीं है। बट सर आपकी ड्यूटी है ना, आप इसका वीडियो डाल रहे हो, हाँ ये मैं समझाऊंगा, ये मेरी ड्यूटी है, नया क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तो समझाने का बनता है, तो ये मैं आपको समझाऊंगा। एमटीपी सीरीज टू वाला वीडियो आएगा जस्ट एक दो घंटे में, वहां डिस्कस। ये सीडी बस सिनारियो के सिनारियो टू सेंसिटिविटी एनालिसिस का क्वेश्चन है और ये ऑलरेडी हमारी बुक में है, बट क्या शॉर्टकट से काम हो सकता है? हाँ, तो वो शॉर्टकट सिखाने के लिए मैं आपके साथ ये क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, या ट्रिक से कैसे काम किया जाए, तो ये भी मेरा डिस्कशन होगा। प्लीज अगर आप वीडियो नहीं भी देखना चाहते तो इसको एक बार जरूर देखना। और सर केस सिनारियो थ्री इसको भी देखना है कि हाँ यील्ड कर्व टर्म स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है। बहुत सारे बच्चों को जब होश आया, जब ये क्वेश्चन आया ना एमटीपी में, तो बहुत सारे बच्चों को सर ये वीडियो कहाँ है भाई, ये वीडियो ये पढ़ा हुआ है, अच्छे से पढ़ा हुआ है, टर्म स्ट्रक्चर यील्ड कर्व वाला क्वेश्चन, तो इसका भी सर इसको भी डिस्कस करोगे कि यस। तो मैं तीनों case study case scenario basis सारा की सारा यहाँ डिस्कस है।
डिस्क्रिप्टिव में ये वैल्यू ऑफ स्टार्टअप आया है। सर ये नया क्वेश्चन है कि सीरियसली बोलूं, अगर आपने मेरा थियरी बिजनेस वैल्यूएशन का ढंग से पढ़ रखा है ना, यूं बनेगा क्वेश्चन, बट क्योंकि क्वेश्चन था नहीं, अब क्वेश्चन है, तो मेरी ड्यूटी है कि ये क्वेश्चन मैं आपको करवाऊं, तो मैं आपको ये क्वेश्चन करवाऊंगा। फर्स्ट शिकागो मेथड याद है? फर्स्ट शिकागो, जिन्होंने थियरी पढ़ा है ना उसको याद आ जाएगा, फर्स्ट शिकागो मेथड। आगे चले तो ये क्वेश्चन भी आप करवाओगे कि हाँ जी ये मैं क्वेश्चन करवाऊंगा, मतलब तीनों मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा और ये वाला क्वेश्चन होगा। इसके अलावा विथ कॉन्सेप्ट ये वाला क्वेश्चन हालांकि यार बहुत ही इजी है, ये वाले क्वेश्चन में कुछ नहीं है। ये वाला क्वेश्चन हमने किया भी है बिजनेस वैल्यूएशन, इक्विटी वैल्यूएशन का F C F F E approach, याद है इसमें जो फाइनेंस होता था वो इक्विटी फाइनेंस वाला फिर माइनस करते थे, पर फिर भी यहाँ समझाऊंगा क्योंकि वहां पर शेयर लिखा हुआ है, याद आ जाएगा जिन्होंने किया है, वहां पर शेयर लिखा, यहाँ टोटल में दिया हुआ है। सर ये भी क्वेश्चन आप करवाओगे कि हाँ जी ये भी, ये भी क्वेश्चन आप करवा। ये चले, ये वाला क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है, ये वाला क्वेश्चन ऑलरेडी आपने कर चुके हो, ये वाला भी क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है, ये भी आपने कर चुका है, ये वाला क्वेश्चन भी कर चुका है, और ये फॉरेक्स का क्वेश्चन भी हो चुका है, और सर ये भी मर्जर में क्वेश्चन है, इट में अब कुछ है, और ये एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, सॉरी ये तो ई में, अ, कौन सा मार्जिन वाला क्वेश्चन है बस। It means MTP series 2 में सारे case scenario multiple choice question करना पड़ेगा, और दो क्वेश्चन, एक value of started startup first Chicago method वाला क्वेश्चन है, और एक, एक कौन सा मैंने आपको बताया एफ सी एफ ई वाला क्वेश्चन है जिसमें हमें वैल्यू पर शेयर निकालना होता है। ठीक है, बस। तो अगले वीडियो में हम RTP करेंगे, 10 मिनट में ख़त्म करेंगे। RTP के दो क्वेश्चन देखना है, उसके बाद, उसके बाद एक वीडियो आएगा एक घंटे के बाद, एक एक घंटे में वीडियो आते रहे। मेरा काम है, आज का काम है, मैं यही काम करने वाला हूँ, एक एक घंटे में वीडियो आते। तैयार हो जाओ, ख़त्म करो भाई, नई चीज़ है, ख़त्म कर दो, अभी आज ही ख़त्म करो। ठीक है जी, मिलते हैं RTP वाले वीडियो में, दो क्वेश्चन करवाना है और एमसीक्यूज देखते हैं, वहाँ जाकर देखेंगे। Thank you.